आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। और अगर आप हमारा यह वीडियो देख रहे हैं तो जाहिर सी बात है आपने BAMS में एडमिशन ले लिया है और जल्दी ही आपका जो है सामना फर्स्ट ईयर के क्लासेस से होने वाला है। तो स्वागत है आपका BAMS के पहले क्लास। पहली क्लास में किन किन विषयों से आपका सामना होने वाला होगा, उसमें है आप संस्कृत, अष्टांग हृदय, पदार्थ विज्ञान, ayurveda का इतिहास, रचना शारीर और क्रिया शारीर। रचना शारीर यानी कि एनाटॉमी और क्रिया शारीर यानी कि फिजियोलॉजी। और जो बाकी सब्जेक्ट्स हैं वो बेसिक प्रिंसिपल के अंतर्गत आते हैं, जिसमें कि पदार्थ विज्ञान, ayurveda का इतिहास और अष्टांग हृदय जो कि बृहत्त्रयी का एक पार्ट है। तो काफ़ी जो है महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है, फर्स्ट ईयर के जितने भी सब्जेक्ट हैं काफ़ी महत्वपूर्ण हैं और कहीं ना कहीं जो है आपको ये जो है आपका बेस तैयार करने में मदद करती है। यानी कि जो भी इसके बाद आप ayurveda में पढ़ेंगे या जो भी शिक्षा जिस विभाग में आप ग्रहण करेंगे उनका जो बेस आपका फर्स्ट ईयर से ही तैयार होगा। तो इन विषयों को आप ज़रूर मन लगा के पढ़ें। हाँ, ये ज़रूर है कि ये जो भी विषय हैं, चूँकि आप साइंस स्ट्रीम के हैं, आपने बॉटनी, जूलॉजी, केमिस्ट्री पढ़ी है और साथ में आपने इंग्लिश पढ़ी है और यहाँ पर आपको अचानक सामना होता है संस्कृत और हिंदी के किताबों से, तो ऐसे में बहुत जो है अजीब स्थिति हो जाती है। तो ऐसे में आप कैसे इन सब परिस्थितियों में खुद को एडजस्ट करेंगे, तो हम आज आपको बताएंगे इस वीडियो में कि इन सब से कैसे आप पार पा सकते हैं। तो सबसे पहली बात है, देखिए ayurveda जो है हमारा प्राचीन ग्रंथ है और प्राचीन चिकित्सा पद्धति है। तो ये सारे जितने भी ग्रंथ लिखे गए थे सब संस्कृत में लिखे गए थे, क्योंकि सबसे प्राचीन भाषा संस्कृत है और सबसे जो आसान भाषा है वो भी संस्कृत है। आसान इसलिए कि आप इसको आसानी से सीख सकते हैं। पहली क्लास में आपको थोड़ा सा अटपटा ज़रूर लगेगा, लेकिन जब आप कुछ दिन पढ़ते जाएंगे तो सबसे आसान भाषा है संस्कृत, इसको आप आसानी से सीख सकते हैं। इसके लिए थोड़ा सा आपको धैर्य रखने की आवश्यकता है और थोड़ा सा कॉन्फिडेंस रखने की आवश्यकता है। तो संस्कृत से आप बिल्कुल ना घबराएं, आपको कुछ दिनों में ही संस्कृत लिखना और समझना आसानी से आ जाएगा। और थोड़ी बहुत जो समस्याएं आएंगी तो फर्स्ट ईयर में जितने भी आपके टीचर्स हैं बेसिक प्रिंसिपल के या जो संस्कृत पढ़ाते हैं वो आपको थोड़ी बहुत मदद कर देंगे, जिससे कि आपको आसानी से संस्कृत पढ़ना आ जाएगा। संस्कृत के बाद जो इम्पोर्टेंट है पदार्थ विज्ञान और इतिहास। तो देखिए, किसी भी विषय में, किसी भी विषय के बारे में पढ़ने से पहले उसका इतिहास जानना बहुत आवश्यक होता है। अगर आप किसी भी चीज़ के बारे में उसका इतिहास नहीं जानते तो जाहिर सी बात है आपको उस पर गर्व नहीं होगा। तो ayurveda का इतिहास ऐसी ही चीज़ है जिसमें कि आपको पूरा सीखने को मौका मिलेगा कि ayurveda ने कौन-कौन से चमत्कार किए हैं और क्यों अब तक कितने सालों के बाद जो है अभी तक अस्तित्व में है। और इस कोरोना काल में आपने देखा होगा कि हर पैथी से बढ़कर अपने को इसने सर्वश्रेष्ठ साबित किया है।
तो ayurveda का इतिहास बहुत महत्वपूर्ण है जानना। आप इसमें देखेंगे कि ayurveda की उत्पत्ति कैसे हुई और कौन-कौन सी चिकित्साएँ की गई हैं, जो कि अभी भी इतना विज्ञान विकसित होने के बाद भी हम उतना ज़्यादा नहीं कर पाते। अभी हाल ही में आपने देखा होगा सर्जरी का विवाद जो चल रहा था, तो सर्जरी जो है इस दुनिया को ayurveda की ही then है। विश्व के सबसे पहले सर्जन जो है आचार्य सुश्रुत थे, जिन्होंने 5000 साल पहले ही बड़ी-बड़ी सर्जरी की थी और प्लास्टिक सर्जरी भी की थी। इतिहास के बाद जो आपको पढ़ने को मिलेगा अष्टांग हृदय। अष्टांग हृदय जो बृहत्रयी का एक पार्ट है। बृहत्रयी में चरक संहिता, सुश्रुत संहिता और अष्टांग हृदय, ये तीन ग्रंथ आते हैं, जिसमें कि अष्टांग हृदय काफ़ी महत्वपूर्ण है। अष्टांग हृदय में चरक और सुश्रुत के अधिकांश जो है जो विषय है उनका समावेश किया गया है और उनको संक्षिप्त में बताया गया है। और चिकित्सा के दृष्टि से जो है बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ है अष्टांग हृदय। अष्टांग हृदय का जो सूत्र स्थान है वो काफ़ी ज़्यादा इसमें महत्वपूर्ण है। सूत्र स्थान में जितनी भी बेसिक चीज़ें हैं उनको संक्षेप में आपको बताया गया है। और अगर आप इन सारी चीज़ों को सीख लेते हैं तो आगे भविष्य में अगर आप आते हैं तो आपको चिकित्सा करने में काफ़ी ज़्यादा इससे आसानी रहेगी। इसके बाद जो दो सब्जेक्ट हैं आपके रचना शारीर और क्रिया शारीर, तो इस इनके जो है आपको आयुर्वेदिक पक्ष के अलावा इनके आधुनिक पक्ष का भी अध्ययन करना होगा। तो रचना शरीर यानी कि एनाटॉमी, तो एनाटॉमी में आपको पूरी ह्यूमन बॉडी के बारे में डिटेल में पढ़ाया जाएगा। इसमें जो जितने भी आधुनिक चिकित्सा विज्ञान के हैं सिलेबस लगभग वही है, आपको सारी चीज़ें आधुनिक विज्ञान की पढ़ाई जाएंगी। साथ में जो रचना शरीर का जो आयुर्वेदिक पक्ष है वो भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। आपको सुनकर ताज्जुब होगा कि जो अभी हम इतने सालों के बाद चिकित्सा विज्ञान की किताबों में पढ़ने को मिलता है, उन सारी चीज़ों का वर्णन जो है हज़ारों साल पहले ही ayurveda के ग्रंथों में कर दिया गया था। यानी कि कितनी मांसपेशियां हैं, आपकी लंबाई कितनी है, आपकी चौड़ाई कितनी है, आप में अंग कितने हैं, प्रत्यंग कितने हैं, अस्थियाँ कितनी हैं, तो ये सारी चीज़ें जो है बिना किसी डायग्नोस्टिक मेथड्स के, यानी कि उस समय में न तो आपके पास एक्सरे था, न तो सीटी स्कैन, न तो एमआरआई थी, फिर भी आचार्यों ने हज़ारों साल पहले उन सारी चीज़ों का विस्तार से वर्णन किया है। और इसके बाद जो महत्वपूर्ण आता है वो है आपका क्रिया शारीर। क्रिया शारीर यानी कि फिजियोलॉजी। तो इसमें भी आपको आधुनिक चिकित्सा विज्ञान की जितनी भी फिजियोलॉजी है उसको तो पढ़ने का मौका मिलेगा ही, साथ ही जो इसके आयुर्वेदीय पक्ष है यानी कि जो हमारे धातुएं हैं, प्रकृति है, उन सबको भी पढ़ने का मौका मिलेगा, क्योंकि धातुएं और प्रकृति ये दोनों चिकित्सा में काफ़ी महत्वपूर्ण है। धातुएं और प्रकृति इन दोनों का जो है चिकित्सा में बहुत ही ज़्यादा प्रयोग किया जाता है, क्योंकि प्रकृति के माध्यम से ही बहुत से रोगों की परीक्षा भी की जाती है और उसकी चिकित्सा भी की जाती है। यानी कि जो भी औषधियाँ हम प्रयोग करते हैं वो अलग-अलग प्रकृति के लोगों के अनुसार अलग-अलग औषधियाँ भी दी जाती हैं और दवा और औषधियाँ भी प्रकृति के अनुसार बदलती रहती हैं। जो हमारे खाने पीने के जो आहार द्रव्य हैं या विहार हैं वो सभी प्रकृति के अनुसार बदलते रहते हैं। तो फर्स्ट ईयर के जो भी आपके जो सिलेबस हैं वो काफ़ी ज़्यादा आपके लिए महत्वपूर्ण है, आपको इनको ज़रूर पढ़ना चाहिए।
शुरुआत में थोड़ी बहुत कठिनाइयाँ हो सकती हैं आपको, तो उसके लिए आपको घबराना नहीं है। और अभी हाल ही में जो है एक जो भी नए जो बीएमएस के छात्र आने वाले हैं उनके लिए एक नया जो है ट्रांजिशनल कुरिकुलम भी इसीलिए सीसीआईएम द्वारा प्रारंभ किया गया है, जिससे कि जो भी नए छात्र हैं उनको इन सब विषयों को समझने में कठिनाई ना हो। ये जो टोटल जो है कोर्स पंद्रह दिन का है और इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बना के अपलोड किया है, आप उसको ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो पंद्रह दिन के जो ट्रांजिशनल कुरिकुलम है उनको इन्हीं सारी चीज़ों के बारे में आपको बताया जाएगा और साथ में आपको मोटिवेट भी किया जाएगा। तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखें, उससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। तो इसी के साथ जो है फर्स्ट ईयर में ये जो सब्जेक्ट पढ़ाए जाने वाले हैं मैंने आपको डिटेल में बताया, आप इन सभी विषयों को ज़रूर ध्यान से पढ़ें क्योंकि ये सारे विषय बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। अगर आप इनको फर्स्ट ईयर में नहीं पढ़ते हैं तो, तो आगे आपको इन विषयों को समझने में ज़रूर दिक्कतें आएंगी। तो आप इनको ज़रूर मन लगा के पढ़ें और कोई भी समस्या इन सभी चीज़ों से संबंधित हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़कर आप हमसे कोई भी सवाल पूछ सकते हैं। तो इसी के साथ आप सबका फिर से स्वागत है बीएमएस के फर्स्ट ईयर में। धन्यवाद, नमस्कार। उम्मीद है आपको आज का यह वीडियो बहुत पसंद आया होगा और इसी के साथ आप इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, जिससे हर नई वीडियो का अपडेट आपको समय से मिलता रहे। तो चलिए फिर से मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और नमस्कार।